सिवान जिले का DEO मतलब कि शिक्षा पदाधिकारी, जब उसके यहां छापा पड़ा तो छापा मारने वालों का होश उड़ गया। पता चला कि जब अलमारी खोला गया तो उसमें टाई रखा गया है, उसमें घड़ी रखी गई है, उसमें कपड़ा रखा गया है, लेकिन पैसे का एक भी नोट नहीं मिला। और जब कचड़े की तरफ फेंका हुआ पॉलीथीन में लपेटकर एक कार्टून को उठाया गया तो पता चला कि उसमें तो केवल 500-500 के नोटों का गड्डी है। मतलब कि 500-500 के नोटों के गड्डी को वह शिक्षा पदाधिकारी अपने घर में कचड़े की तरफ फेंक देता था, क्योंकि उसको पता था कि कभी ना कभी अगर छापा पड़ा तो सबसे पहले अलमारी खोला जाएगा। जब छापा पड़ा तो टीम को उसके 5 फ्लैट के बारे में पता चला, जिसमें से 4 फ्लैट उसने ग्रेटर नोएडा में खरीदा है। एक डायरी मिली, जिस डायरी में लोगों से लेन देन का हिसाब रखा गया है, और आगे आपको हम सब कुछ बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सिवान जिले का जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिसको हम लोग आमतौर पर DEO बोलते हैं, वो DEO क्या करता है? तो वो DEO शिक्षा विभाग का जिले का कामकाज देखता है। अब हम जिस DEO के बारे में बात कर रहे हैं वो DEO Bihar के राज्यपाल से सम्मानित हो चुका है, इसलिए क्योंकि उसने बड़ा अच्छा काम किया है। लेकिन जब छापा पड़ा तो पता चला कि यह तो भ्रष्टाचारी है। अब एक एक करके हिसाब किताब सुनिए। सुबह सुबह लगभग 6 बजे के आसपास उसके पटना में स्थित फ्लैट पर, सिवान में उसके आवास पर और उसके एक कार्यालय पर छापा पड़ गया। जब छापा पड़ा तो वहां पर तमाम जगहों पर एक ही साथ जांच पड़ताल शुरू हुई। इसके बाद कहा गया कि उसके घर में जब अलमारी खोला टीम ने तो देखा कि वहां पर तो रुपया है ही नहीं, जबकि टीम को लगा कि अलमारी में छुपा कर रखा होगा। अब जो छापे मारने वाली टीम थी वो तमाम चीजों को देखने लगी। तब उनकी नजर पड़ी एक कचड़े पर, और जब कचड़े वाले कार्टून को उठाया गया तो एक पॉलीथीन में कचड़ा की तरह ऐसे ही लपेटकर 500-500 के नोटों का गड्डी फेंका गया था। आप इन तस्वीरों में देखिए, यहां पर उन नोटों के गड्डी की गिनती हो रही है कि आखिरकार वो नोट कितना है। और यह एक जिले के जिला शिक्षा पदाधिकारी की कहानी है। फिलहाल जो DEO साहब हैं, उन DEO साहब के यहां से कहा जा रहा है कि कई सारा चेक बरामद हुआ है। अब वो चेक कैसा है, कहां से पैसा आया, उसके जरिए और कौन लोग शामिल हैं, इन तमाम चीजों की खोज खबर ली जा रही है। सबसे महत्वपूर्ण एक डायरी बरामद हुआ है, जिस डायरी में साहब ने इस बात का हिसाब किताब लिखा है कि किस आदमी से हमने कितना रुपया लिया है और उसका कौन सा काम करना है, और अगर उसने रुपया पूरा नहीं दिया है तो उस काम को कहां पर ले जाकर अटका देना है और उसके बाद पूरा पेमेंट लेने के बाद उसके काम को पूरा करना है। इन तमाम चीजों का हिसाब किताब एक डायरी में लिखा गया है। और फिलहाल जब हमने यह खबर सुना तो हमने सोचा कि आप तक पहुंचाई जाए कि शिक्षा पदाधिकारी, शिक्षा अधिकारी, DEO का क्या हाल है। फिलहाल छापा मारने वाली टीम शुक्रवार को सुबह छह साढ़े छह बजे के आसपास उनके घर पर जाकर छापा मारती है। अब छापा मारने के बाद आगे की कार्रवाई चल रही है। बाकी आगे देखते रहिए कि और क्या कुछ होता है। जो भी जानकारी, जो भी और अपडेट निकलकर सामने आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए अब हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।